स्टूडेंट, अभी आप देख रहे हैं AR CONCEPT LEARNING और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं टीचर की जो नियुक्ति होगी, अध्यापक के पद पे जो नियुक्ति होगी, उसके लिए जो लिखित परीक्षा ली जाएगी वो वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा होगी, मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे। उसका जो है सब्जेक्ट क्या-क्या होगा, किस कितने प्रश्न होंगे, परीक्षा की अवधि क्या होगी, कुल अंक कितने होंगे, वो सारी चीज़ों पे हम बात करने जा रहे हैं। बहुत ही आसान लैंग्वेज में हम समझाने की कोशिश करेंगे। देखिए, या तो आप प्राइमरी स्कूल के टीचर बनना चाहते हैं, या माध्यमिक स्कूल के टीचर बनना चाहते हैं, या हाई स्कूल के टीचर बनना चाहते हैं, या आप प्लस टू के टीचर बनना चाहते हैं, तो आपको टोटल 250 नंबर का एग्जाम देना होगा। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है वन में भाषा अर्हता की बात की जा रही है, यानी कि लैंग्वेज एबिलिटी की बात की जा रही है। तो आप या तो प्राइमरी के लिए प्राथमिक टीचर बनना चाहते हैं, या फिर आप सेकेंडरी टीचर बनना चाहते हैं, या आप कोई भी लेवल के टीचर बनना चाहते हैं, आपको भाषा अर्हता का एग्जाम देना होगा, लैंग्वेज एबिलिटी का एग्जाम देना होगा, जो कि 2 घंटे का पेपर होगा और इसमें आपको 100 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। प्रश्नों की संख्या 100 होगी और 2 भाग होगा। एक भाग में 25 क्वेश्चन होंगे और दूसरे भाग में 75 क्वेश्चन होगा। जिस भाग में 25 क्वेश्चन है वो इंग्लिश का पार्ट है और इसमें आपको 30% नंबर लाने हैं क्वालिफाई करने के लिए। दोनों भाग में अलग-अलग। भाग 1 में आपको 25 जो क्वेश्चन है उसमें 25 का 30% आप निकाल लीजिए और 75 में फिर 30% आपको नंबर लाने होंगे। तो भाग 2 जो है वो आप अपने हिसाब से जो भी पेपर लेना चाहते हैं, हिंदी, उर्दू, बांग्ला, कोई भी ले सकते हैं तीनों में से, लेकिन भाग 1 जो है आपको अंग्रेजी रखना अनिवार्य होगा। यहाँ पे दिया गया है कि भाग 1 में अंग्रेजी रखना क्या होगा, सभी अभ्यर्थी के लिए अनिवार्य होगा। तो अंग्रेजी में भी आपको क्या करना है, 30 नंबर लाना है क्वालिफाई करने के लिए भाषा अर्हता का एग्जाम। और दूसरा आपको हिंदी, उर्दू या बांग्ला आप रखते हैं तो किसी में भी आपको पचहत्तर में से उसका 30% नंबर लाना है आपको क्वालिफाई करने के लिए नेक्स्ट राउंड के लिए। तो ये पहला पेपर हो गया 100 मार्क्स का। दूसरा पेपर प्राथमिक स्कूल की अगर हम बात करें तो सामान्य अध्ययन का पेपर होगा, 150 नंबर का पेपर होगा, 2 घंटे का पेपर होगा और ये 150 नंबर का पेपर होगा। तो ये सिर्फ प्राथमिक अध्यापक के लिए बात कर रहे हैं, प्राथमिक विद्यालय के जो अध्यापक होंगे उसके लिए। अब इसमें क्या है कि इसमें गणित, मानसिक क्षमता परीक्षण, सामान्य जागरूकता, मतलब कि मैथ भी पूछा जाएगा, जो कि प्राइमरी लेवल का मैथ होता है वो पूछा जाएगा, मेंटल एबिलिटी टेस्ट पूछा जाएगा, सामान्य जागरूकता की बात की जा रही है, जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन होगा, सामान्य विज्ञान मतलब जनरल साइंस से क्वेश्चन होगा, और सामाजिक विज्ञान सोशल स्टडी का क्वेश्चन होगा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जो भी है उनसे सवाल होगा, साथ ही साथ ज्योग्राफी यानी भूगोल और पर्यावरण मतलब इन्वायरमेंट से सवाल होगा। तो ये टोटल आपका जो है प्राथमिक टीचर आप बनना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे 100 नंबर तो आपको भाषा अर्हता का क्वेश्चन पूछा जाएगा और 150 नंबर का सामान्य अध्ययन का, मतलब टोटल 250 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और टोटल 4 घंटे का वक्त आपको दिया जाएगा।
तो दो घंटे का पहले भाषा अर्हता का पेपर और दो घंटे का आपका जो है सामान्य अध्ययन का पेपर होगा। तो ये डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, तो टोटल ढाई सौ नंबर का पेपर होगा। दूसरा जो पार्ट है सामान्य अध्ययन का, इसके लिए जो एलिजिबिलिटी होगी वो अलग अलग होगी, कोटि वाइज होगी। अगर आप सामान्य अभ्यर्थी हैं तो फोर्टी परसेंट है, अगर आप विकलांग हैं तो वो थर्टी टू परसेंट पे क्वालिफाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक और पेज है कि आप 40 परसेंट तो नंबर पे क्वालिफाई हो रहे हैं, लेकिन अगर आपके निगेटिव आंसर होते हैं, आपके गलत आंसर होते हैं, तो वहाँ पे आपके नंबर काट लिए जाएँगे गलत उत्तर के लिए। अब वो कितने उत्तर नंबर काटे जाएँगे, वन बाई फोर काटे जाएँगे, हाफ काटे जाएँगे या फिर पूरा नंबर काटा जाएगा, वो तो अब आ, आगे पता चलेगा। लेकिन आपकी निगेटिव मार्किंग यहाँ पे इस एग्जाम में होगी। तो ये टोटल आपका प्राथमिक स्कूल का देखिए 100 नंबर का आपका भाषा अर्हता और सामान्य अध्ययन जो है आपके 150 नंबर का पूछा जाएगा। टोटल 250 नंबर का पेपर होगा और चार घंटे का वक्त दिया जाएगा। पहले पेपर के लिए आपको इंग्लिश में भी थर्टी परसेंट लाना है, पच्चीस में से पच्चीस क्वेश्चन होगा। आपका जो दूसरा लैंग्वेज आप चूज करते हैं, चाहे उर्दू, हिंदी या बांग्ला, उसमें भी आपको थर्टी परसेंट नंबर लाने हैं, यानी पचहत्तर में से उसका थर्टी परसेंट नंबर लाना है। और आपका जो तीसरा है यहाँ पे सामान्य अध्ययन, मतलब डेढ़ सौ में से यहाँ पे आपको according to the category wise आपकी जो कैटेगरी है उसके हिसाब से सामान्य के लिए फोर्टी और जो आपके पिछड़े वर्ग हैं उनके लिए थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, तो अलग-अलग महिलाओं के लिए थर्टी टू परसेंट, ठीक है, एस सी एस टी के लिए थर्टी फोर परसेंट। तो इस तरह की जो मतलब category wise, sorry S C S T और महिलाएँ वगैरह के लिए, दिव्यांग वगैरह के लिए आपको थर्टी टू परसेंट लाने होंगे। तो अभी हम लास्ट में देखेंगे, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दिया गया है कि आपका जो है सामान्य वर्ग के लिए फोर्टी परसेंट, पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी फोर परसेंट और जो भी अनुसूचित जाति हैं, जनजाति हैं, यानी एस सी एस टी महिलाएँ या फिर जो भी दिव्यांग है, डिसेबल्ड स्टूडेंट है, उनके लिए थर्टी टू परसेंट मार्क्स पे क्वालिफाई हुआ। लेकिन एक बात यहाँ पे दे दिया गया है कि प्रत्येक गलत उत्तर के लिए अंक की कटौती की जाएगी। अब कितने अंक की कटौती की जाएगी ये नहीं बताया गया है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, देखिए ये तो हो गया आपका सिंपली हो गया, ये प्राइमरी स्कूल का Syllabus हो गया। प्राथमिक विद्यालय के अगर अध्यापक आप बनना चाहते हैं, ये यहाँ पे दिया गया है आपका जो आप माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक अगर बनना चाहते हैं तो आपको तो सौ नंबर जो है लैंग्वेज एबिलिटी का जो है भाषा अर्हता तो वो तो देना ही देना है, उसमें इंग्लिश हिंदी दोनों देना है। लेकिन उसके अलावा यहाँ पे फिर से आपको डेढ़ सौ नंबर, और इसमें भी फिर दो भाग होगा। भाग वन जो होगा वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा और भाग टू जो होगा वो जनरल जो स्टडीज है उससे रिलेटेड होगा, मतलब जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड होगा। भा, भाषा वन आपका जो ग्रेजुएशन में पेपर है उस हिसाब से तय होगा। आपका हिंदी होगा, बांग्ला होगा, उर्दू होगा, मैथिली होगा, विज्ञान होगा, गणित होगा, अंग्रेजी होगा, वो आपके अकॉर्डिंग टू the आपका जो ग्रेजुएशन में आपका सब्जेक्ट होगा उसके हिसाब से तय होगा। और दूसरा जो है यहाँ पे दिए, ये दिया गया है कि भाषा टू जो होगा वो आपका जो है यहाँ पे आपके जो अभी हमने कहा कि प्राथमिक गणित, सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और भूगोल उससे रिलेटेड होगा। तो 50 नंबर आपका जनरल साइंस से होगा, जनरल साइंस नहीं बल्कि जनरल स्टडीज से होगा, ठीक है। और बाकी जो है आपका 100 नंबर आपके अपने पेपर से होगा। यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया कि विषय पत्र माध्यमिक विद्यालय के विषयों के पाठ्यक्रम से संबंधित होंगे। मतलब जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो माध्यमिक विद्यालय से संबंधित होगा और उम्मीदवार की जो अर्हता है, न्यूनतम अर्हता है, जैसे आप ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन से रिलेटेड भी हो सकता है, ये बातें कही जा रही है। फिर देखिए अगर हम हाई स्कूल की बात करें या प्लस टू की बात करें तो यहाँ पे भी वही चीज़ें हैं कि आपका जो है अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड जो उच्च माध्यमिक विद्यालय के अध्यापकों के लिए यहाँ पे दिया गया है कि दो भाग में होंगे। भाग वन जो होगा वो आपका सौ नंबर का होगा जो आपके अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा। आपने अगर पीजी करा है फिजिक्स से तो आपका पेपर फिजिक्स होगा, मैथ से किया है तो मैथ होगा। आप जंतु विज्ञान से आपने पीजी किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो वो होगा, इतिहास से किया है तो वो होगा। तो जिस पेपर से आपने जो है पोस्ट ग्रेजुएशन किया है वो आपका मेन पेपर होगा सौ नंबर का, और दूसरा पेपर जो है आपका पचास नंबर का होगा। दूसरा पेपर पचास नंबर का, फिर वही चीज़ें होंगी जो जनरल स्टडीज़ की हम बात कर रहे थे, जिसमें आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वही चीज़ें हैं, प्राथमिक गणित, सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं भूगोल शामिल होगा। अब देखिए टोटल यहाँ पे भी ढाई सौ नंबर का आपका पेपर होगा। पहला लैंग्वेज का पेपर होगा सौ नंबर का लैंग्वेज एबिलिटी टेस्ट, और दूसरा जो है आपका अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा, और तीसरा जो है सामान्य अध्ययन मतलब जनरल जो स्टडीज़ है उससे सवाल पूछे जाएँगे। तो इस तरह से टोटल ढाई सौ नंबर का सब पेपर होगा, चाहे प्राथमिक का हो, मिडिल का हो या प्लस टू का हो। और टोटल चार घंटे का वक्त आपको दिया जाएगा और अलग-अलग हर पेपर में पास करने हैं और नेगेटिव मार्किंग होगी। और इसके अलावा आ, पहले पेपर जो है लैंग्वेज एबिलिटी उसमें आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लाने हैं, और दूसरा जो पेपर है वो आपका आ, आपके जो आपकी कैटेगरीज है उसके हिसाब से सामान्य वर्ग के लिए चालीस, पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो है उसके लिए थर्टी फोर परसेंट, और जो मतलब महिलाएँ हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या दिव्यांग जो है उनके लिए आपका थर्टी टू परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य होगा। तो इस तरह से देख सकते हैं कि आप टोटल जो है काफ़ी डिफ़िकल्ट यहाँ पे Syllabus दिया गया है, और इस Syllabus के हिसाब से क्या है आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो काफ़ी तैयारी की ज़रूरत पड़ेगी, काफ़ी मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। आपको हर तरह की एबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए, लैंग्वेज की एबिलिटी होनी चाहिए, इंग्लिश आपको की अच्छी होनी चाहिए, आपकी हिंदी अच्छी होनी चाहिए, और आपका जनरल स्टडी जो है वो भी अच्छा होना चाहिए, और साथ ही साथ आपको अपने सब्जेक्ट पे भी पकड़ होनी चाहिए। अगर आप इन सारे एबिलिटीज़ मतलब की, की तैयारी अच्छे से कर लेते हैं तब आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे। तो काफ़ी डिफ़िकल्ट जो है Syllabus यहाँ पे दिया गया है।
अब देखिए आगे क्या होता है।